पूजा पाठ, तर्पण आदि में लौंग का मुख्य रूप से इस्तेमाल किया जाता है। ज्योतिष शास्त्र में लौंग का काफी महत्व है। हमारे घरों में पूजा पाठ के दौरान देवी देवता को भोग लगाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। ज्योतिष शास्त्र में लौंग के कुछ आसान टोटके बताए गए हैं, जिन्हें करने से व्यक्ति की छोटी से लेकर हर बड़ी समस्या का समाधान हो जाता है। दूर होगी हर बाधा। सरसों के तेल का दीपक जलाकर इसमें दो लौंग डालकर हनुमान जी जी की आरती करें। इससे आपको हर काम में सफलता प्राप्त होगी और कार्य में आ रही बाधा भी दूर होगी। बुरी नजर से मिलेगा छुटकारा। घर में किसी सदस्य या बच्चे को बुरी नजर लग गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए भी आप लौंग का उपाय कर सकते हैं। इसके लिए पांच साबुत लौंग लेकर उसे नजर लगे बच्चे के सिर से पैर तक सात बार सीधा और सात बार उल्टा वार कर जला दें। ऐसा करने से नजर दोष खत्म हो जाता है। नहीं सताएगा राहु केतु का डर। यदि किसी व्यक्ति को कुंडली में राहु केतु दोष सता रहा है तो उसे हर शनिवार को लौंग का दान करना चाहिए। इसके अलावा आप शिवलिंग पर भी लौंग अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से राहु केतु के बुरे प्रभावों से मुक्ति मिलती है। कार्य में मिलेगी सफलता। धन की देवी मां लक्ष्मी को लाल गुलाब के साथ दो लौंग अर्पित करें। ऐसा करने से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है, साथ ही धन धान्य की कमी नहीं होती। वहीं अगर आप किसी जरूरी काम के लिए बाहर जा रहे हैं तो घर से निकलते समय मुंह में दो लौंग रखकर निकलें और वहां जाकर लौंग के कुछ अवशेष मुंह से फेंक दें। ऐसा करने से उस कार्य में सफलता मिल सकती है।